Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see what is ES6 in Hindi. So let's begin. जी हाँ गाइस, तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि ECMAScript 2015 क्या होता है इन हिंदी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। लेकिन सबसे पहले गाइस अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ गाइस इसको सब्सक्राइब कर लीजिए for all the awesome videos. और आपको राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन दिखाई देगा, एक घंटी दिखाई देगा, उसको हिट कीजिए, उसको क्लिक कीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको आ जाए और आपको खुद से मैनुअली सर्च ना करना पड़े। और अगर अभी तक आपने मेरे वेबसाइट Thapa Technical dot com पे विजिट नहीं किया तो गाइस इस पे एक बार आप जरूर विजिट कीजिए, क्योंकि मेरे जितने भी यूट्यूब के वीडियो है उन सब का सोर्स कोड मैंने यहाँ पे फ्री में अवेलेबल किया हुआ है, तो आपको यहाँ से आप उसको एक्सेस कर सकते हो और फ्री में अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो। देखिए आज हम सिर्फ इस एक वीडियो में मैं आपको पूरा का पूरा ECMAScript 2015 के बारे में बताने वाला हूँ कि आखिरकार ये ES6 क्या होता है, ठीक है। इसका हम हिस्ट्री जानेंगे कि कैसे ये ECMAScript नाम पड़ा and then JavaScript versus ECMAScript देखेंगे एंड पूरा का पूरा प्रैक्टिकली भी हम इसको सॉल्व करने वाले हैं। तो आज गाइस आपको सिर्फ इस एक वीडियो में आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा कि ECMAScript क्या है और इंटरव्यू वाले इतना क्यों पूछते हैं ECMAScript को, ठीक है। तो देखिए गाइस अब थोड़ा बहुत मैं आपको अगर अपने बारे में बताऊं, and here I am guys, आप देख सकते हो विनोद बहादुर थापा जो कि मैं हूँ, I am a YouTuber and a web developer. तो गाइस अगर अब मैं हिस्ट्री की बात करता हूँ तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो ये JavaScript है इसको 1996 में ब्रैंडन ने बनाया था, ठीक है। आप कह सकते हो कि नेटस्पेस कंपनी में बनाया गया था JavaScript. तो उस 1996 में गाइस JavaScript का कोई एक स्टैंडर्ड नाम नहीं था, समझ, सब उसको सिर्फ JavaScript ही बोलते थे। Then क्या हुआ कि 1997 में ठीक एक साल बाद, हाँ, 1996 में JavaScript को क्रिएट किया गया था एंड then ठीक उसके एक साल बाद 1997 में JavaScript जिसको फाउंड किया गया था भाई नेटस्केप कंपनी, उन्होंने क्या किया कि गाइस JavaScript को एक स्टैंडर्ड नेम देने के लिए 1997 में एक्मा इंटरनेशनल को सबमिट कर दिया। सो 1997 में क्या होता है गाइस, JavaScript जो कि नेटस्केप कंपनी, उन्होंने एक्मा इंटरनेशनल जो कंपनी उसको सबमिट कर दिया JavaScript ताकि उसको एक स्टैंडर्ड नाम मिल सके। सो फ्रॉम that वहां से क्या हुआ कि गाइस जब उन्होंने सबमिट कर दिया, जब उसको एक स्टैंडर्ड नाम की देने की बारी आई तो वहां से उसका रिजल्ट क्या आया, ECMAScript।
तो इन शॉर्ट गाइस JavaScript को जब एक्मा इंटरनेशनल में सबमिट कर दिया गया तो उसको एक स्टैंडर्ड नाम से बुलाने के लिए उसका नाम रख दिया गया ECMAScript. तो वहां से जाके ECMAScript स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो उस तरीके से अब आपको पता चल गया होगा कि ये ECMAScript क्या है। जैसे बहुत लोग पूछते हैं ना पहले एग आया या चिकन आया, ठीक है, तो उसी तरीके से कोई मालूम नहीं है हमें कौन आया था पहले। बट इन JavaScript और ECMAScript के हिस्ट्री में पहले JavaScript को क्रिएट किया गया, उसको एक स्टैंडर्ड नाम देने के लिए उसको एक्मा इंटरनेशनल में सबमिट करके एज अ रिजल्ट ECMAScript बना। ऑलराइट, तो गाइस आज हम देखने वाले हैं ES6, ठीक है, जिसको हम ECMAScript 2015 भी बोलते हैं। तो ES6 में ऐसा क्या हुआ कि जिसको हमने ECMAScript 2015 बोला, तो उसका रिजल्ट ये था कि गाइस इन द ईयर 2015, 2015 में ये जो एक्मा इंटरनेशनल है या ECMAScript आप कह सकते हो, इन्होंने क्या डिसाइड किया कि नाउ एनुअली हर एक साल हम एक नया वर्जन निकालेंगे और उसको एक नया नाम देंगे। इसलिए पहले वो सिर्फ ES6 था, उसी साल उसको ES 2015 बोल दिया, क्योंकि ES6 जब नाम रखा गया था वो 2015 का साल था, इसलिए गाइस बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। सो उसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए we have a timeline. Timeline में अगर आप देखोगे तो 2015 में जो साल था उसमें ES6 निकला था, जिसको हम ECMAScript 2015 बोलते हैं। तो इतना आपको याद रखना कि ES6 मतलब ECMAScript, E represent for ECMA, S for script, और ये 6 मतलब 2016 नहीं है गाइस, ES6 मतलब ES ECMAScript 2015। और फिर उसके बाद मैंने बताया ना कि अब 2015 के बाद उन्होंने क्या डिसाइड किया एक्मा इंटरनेशनल ने कि हम हर साल एक नया वर्जन निकालेंगे, एक न्यू रिलीज करेंगे। सो नेक्स्ट जो 2016 को आया उसको ES7 नाम दिया गया, जिसको आप ECMAScript 2016 बोलते हो। एंड then दो एंड then उसके बाद 2017 में जो आया रिलीज उसको हमने नाम दिया ES8। ऑब्वियसली अब वो क्या नाम रखा गया, ECMAScript 2017। सो उसके बाद जो 2018 में आया होगा उसका नाम होगा ES9, जो 2019 जो अभी है उसमें ES10। तो इसी तरीके से वो चलता जाएगा। तो अब आपको गाइस आई आई होप पूरा क्लियर हो गया होगा कि JavaScript आया पहले, then ECMAScript, then ये टाइमलाइन कैसे उसका नाम पड़ा, क्योंकि उन्होंने डिसाइड किया कि एनुअली हम अब एक नया अपडेट को रिलीज करेंगे। ऑल राइट, सो गाइस आज हमारा जो टॉपिक होगा तो देखिए आज हम इस टॉपिक में क्या क्या कवर करने वाले हैं। लेट एंड कांस्टेंट जो कि एक वेरिएबल है, पहले हम सिर्फ वेयर करके लिखते थे, now we have let and const, destructuring, template strings, default arguments, object properties and last finally we have a arrow function. ठीक है गाइस, एंड देन ये है तो सिंपल गाइस, ये तो इतना है कि अगर अभी तक आपने मुझे फॉलो नहीं किया है फेसबुक में तो विनोद थापा 55 और इंस्टाग्राम में भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो विनोद थापा 55। ऑल राइट गाइस, तो हमने इतना देख लिया। अब हम डायरेक्टली चलते हैं हमारे प्रैक्टिकल सबलाइम टेक्स्ट एडिटर के ऊपर, जहां हम सबसे पहले देखेंगे what is let and const. तो आप देख सकते हो मैं सबलाइम टेक्स्ट एडिटर पे वर्क कर रहा हूं, बट मैं इस वीडियो को गाइस मोस्टली तो अपने कंसोल पे ही काम करने वाला हूं। ठीक है, सिंपली मैं कंसोल पे पूरा काम करूंगा इसका। ऑल राइट, ठीक है, और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये कि गाइस ये जो E S six then E S seven then E S eight, हो सकता है कि गाइस इसको ब्राउजर अभी भी ऐसे ब्राउजर जो उसको सपोर्ट ना करे, then don't worry guys we have a Babel, ठीक है। आप देख सकते हो हमारे पास बेबल है। इसमें क्या होता है कि गाइस अगर आपने कोड लिख भी दिया, आपने E S seven, E S ten, E S six में अगर आपने कोड लिखा भी, और अगर आपको डाउट हो रहा है यार ये कहीं ब्राउजर इसको सपोर्ट करे ना करे, so we have a Babel. तो ये बेबल में क्या होता है कि आप सिंपली ट्राई इट आउट पे आओगे तो आपने जितना भी कोड लिखा गाइस आपको सिंपली उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, एंड देन ये इक्विवेलेंट टू ES5, ये समझ रहे हो, देखिए ऑलरेडी यहाँ पे इन्होंने दे रखा गाइस, ये अभी हम देखेंगे, अगर आप सोच रहे हो ये क्या है, सो डोंट वरी, इसको हम देखेंगे अभी, ठीक है। तो इसको अगर आप यहाँ पेस्ट कर दोगे तो ये हमारा जो नॉर्मल JavaScript जो हम काम करते हैं उस पर उसको आउटपुट हमें दे देता है। तो आप कोड लिखोगे ES6, ES7 में, यहाँ पे पेस्ट करके यहाँ पे जो आउटपुट आएगा इसको कॉपी करके वहाँ पे चिपका दीजिए अगर आपको डाउट आ रहा है। बट आजकल वो कंपेटेबिलिटी का अब ज़्यादा इशू नहीं रहा है, ठीक है। सो गाइस आपको इतना तो पता चल गया होगा कि बेबल क्या, आपने बहुत बार बेबल भी सुना होगा, इट बेसिकली जस्ट कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। और हाँ, एक और बात मैं ये बताना चाहूँगा कि गाइस मैं ES6 इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि ES5 तक सब नॉर्मल था, अभी जो ये ES7 है, ES8 है, वो भी नॉर्मल है, हार्डली उसमें एक दो चेंज है, बट ES6 में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गए थे, इसलिए आपको ES6 जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले हम देखने वाले लेट एंड कॉन्स्ट, तो ये दो न्यू कीवर्ड है जो ES6 में इंट्रोड्यूस कराया गया था। पहले वी हैव ओनली वेर, ठीक है, चाहे कोई भी वेरिएबल को आपको डिक्लेयर करना हो, चाहे वो स्ट्रिंग हो, इंटीजर हो, बुलियन हो, कुछ भी हो, आप सिर्फ वेयर यूज करते थे। But now in ES6 we have a let and const, ठीक है। मैंने ऑलरेडी लेट वर्सेस वेयर का डिफरेंस के ऊपर वीडियो बनाया गया है, उसका लिंक मैं टॉप में दे दूंगा, ठीक है। उसको अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो एक बार जरूर देख लीजिए, बट डोंट वरी, इसमें भी मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे एक सिंपल सा एक लाइन है जिससे आपका पूरा डाउट क्लियर होगा, और वो ये कि वेयर जो है, जब भी हम वेयर लिखते हैं इट मीन्स उसका जो स्कोप होता है ना वो विद इन अ फंक्शन होता है, ठीक है। एंड देन अगर आप लेट लिखते हो उसका जो स्कोप होता है वो within a block. And then guys we have a const. आपको अगर आपने C, C plus plus, Java, P H P कुछ भी किया होगा गाइस, तो आपको बहुत क्लियरली मालूम है कि कांस्टेंट क्या है। कांस्टेंट मतलब किसी भी, कोई भी वेरिएबल को अगर आप डिक्लेयर करना चाहते हो जिसकी वैल्यू आप चेंज नहीं करना चाहते, देन आप सिंपली उसको एज अ कॉन्स्ट पास कर दीजिए उसको, ठीक है। तो देखिए 3.1432 जो भी पाई की वैल्यू गाइस आपने बहुत बार स्कूल में देखा भी है, पाई हर जगह यूज होता है फॉर्मूले में, मैथ के फॉर्मूले में, पाई आर स्क्वायर ये सब जितने भी थे, तो उसमें पाई की वैल्यू कभी चेंज नहीं होती और हम चाहते भी नहीं कि कोई उसको चेंज करे। देन आप अगर वो चाहते हो कि कोई उसकी वैल्यू को चेंज ना कर सके, then you have to write const, ठीक है। सो देखिए गाइस अभी हम डायरेक्टली आप पूरा प्रैक्टिकल करते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले कि अगर मैं वेर एक, वेयर, ठीक है, डेमो वन लिखता हूँ, ठीक है, इक्वल टू थापा लिखता हूँ, अगर मैं देखिए इस तरीके से थापा लिखा मैंने, इसको अगर मैं एंटर हिट कर देता हूँ और डेमो वन अगर मैं लिखता हूँ इस तरीके से, ठीक है गाइस, सो मुझे मेरी वैल्यू मिल जाती है थापा, परफेक्ट। उसी तरीके से अगर मैं लेट डेमो टू लिख देता हूँ और इक्वल टू यहाँ पे लिख देता हूँ मैं विनोद इस तरीके से, ठीक है। ऑल राइट, इस तरीके से लिख के अगर मैं एंटर हिट करता हूँ तो सेम मुझे देखिए क्या आने वाला। अब डेमो टू पे जाता हूँ मैं, ऑल राइट, मुझे विनोद आया। सो फिलहाल अभी दोनों सेम काम कर रहे हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मेजर डिफरेंस कहाँ आ जाता है देखिए गाइस, अब मैं क्या करता हूँ, एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। अभी मैंने जो बताया था आपको, तो देखिए लेट और वेयर में डिफरेंस एंड then const बहुत सिंपल है। देखिए तो सबसे पहले मैं एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ इस तरीके से। गाइस मैंने एक फंक्शन क्रिएट किया, सो इसको एक नाम दे देता हूँ, फंक्शन का नाम कुछ भी आप दे सकते हो, मैं चेक दे देता हूँ, ठीक है। इसको एज इट इज रखा गाइस। मैं क्या करता हूँ यहाँ पे आ, मैं एक वेरिएबल डिफाइन करता हूँ। So let a equal to guys यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगा, आ, उसकी वैल्यू लिख देता हूँ लेट से टेन, ठीक है। मैंने टेन लिखा, मैंने एक बेसिकली एक इंटीजर पास किया उस पर, ठीक है। यहाँ पे अब मैं क्या करता हूँ, एक गाइस मैं इफ कंडीशन लगाता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं एक इफ कंडीशन लगा रहा हूँ, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ट्रू, मतलब ऑब्वियसली अब कुछ हो ना हो उसके अंदर वो जाने वाला है। तो मैंने कर्ली ब्रेसेस ओपन किया, यहाँ पे अब मैं वापस ए को डिफाइन करता हूँ और वैल्यू लिख देता हूँ ट्वेंटी, इसको ऐसे रखा, ठीक है। यहाँ पे अभी मुझे उसको क्या करना है गाइस, मुझे उसको प्रिंट कराना है, ठीक है। So I will write console dot log इस तरीके से लिखा, और यहाँ पे गाइस मैं वो ए की वैल्यू कर दूंगा पास, इस तरीके से मैंने ए को कर दिया पास। ये मैंने यहाँ पे इफ कंडीशन को क्लोज किया, ठीक है। इसको अब मैं एंटर हिट करता हूँ, यहाँ पे अब मैं वापस कंसोल डॉट लॉग लिखता हूँ, कंसोल डॉट लॉग लिखा। अब यहाँ पे मैं ए कोई वैल्यू पास कर रहा हूँ। अब ये जो फंक्शन है इसको मैं क्लोज कर देता हूँ इस तरीके से, परफेक्ट। अब देखिए मैंने सिंपल सा एक फंक्शन बनाया चेक नाम का, जिसमें मैंने सबसे पहले एक ए को लेट एज अ लेट उसको वेरिएबल को डिक्लेयर किया मैंने लेट लिख के, और उसकी वैल्यू मैंने असाइन कर दी टेन। उसके अंदर मैंने, उसके अंदर नहीं, आई मीन फंक्शन के अंदर ही मैंने एक इफ कंडीशन चेक किया, जहां पे मैंने बोला कि ट्रू, मतलब कुछ होना हो इसके अंदर वो जाने ही वाला है। जैसे ही वो इसके अंदर जाएगा मैंने वापस एक ही वैल्यू चेंज कर दी एज अ ट्वेंटी, पहले टेन था, नाउ इट्स ट्वेंटी. यहाँ पे अब जो वैल्यू प्रिंट होगा और यहाँ पे जो वैल्यू प्रिंट होगा वो आपको देखना है, उससे आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा कि कब लेट यूज करना है और कब वेयर यूज करना है। Now what I have to write is only खाली ये फंक्शन का नाम मुझे उसको आई मीन कॉल करना है फंक्शन को। सो मैं सिर्फ चेक लिख के एंटर करता हूँ, बूम गाइस, ये देखिए ये जो सबसे पहले ट्वेंटी आया वो बेसिकली मुझे यहाँ से आया कंसोल डॉट लॉग ए, क्योंकि मैंने इफ के अंदर ए की वैल्यू चेंज कर दी थी ट्वेंटी। बट जैसी इफ कंडीशन के बाहर आया और जब मैंने ए को अगेन कॉल किया, I have a value ten. वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि गाइस मैंने अभी आपको बताया था कि अगर आप लेट यूज करते हो उसका जो स्कोप रहता है वो विद इन अ ब्लॉक रहता है।
और जो वेर रहता है उसका within a function. So instead अगर मैं यहाँ पे वेर लिख देता हूँ गाइस यहाँ पे और यहाँ पे, तो मुझे इस जगह पे भी 20 मिलता था, लेकिन मैंने लेट यूज किया तो ये वाला जो ए है इसका स्कोप है जो वो अब सिर्फ विद इन ये कर्ली ब्रेसेस के अंदर उसका स्कोप है अब, समझ रहे हो। तो ये होता है ब्लॉक स्कोप और वेर कहलाता है फंक्शन स्कोप, समझ रहे हो। तो मैं आपको इसमें करके भी दिखा देता हूँ, देखिए इसको पहले क्लोज करता हूँ वापस यहाँ पे, ठीक है। इसमें मैं चेक्स लिख देता हूँ ताकि कंफ्लिक्ट ना हो, और ये लेट के बदले मैं लिख देता हूँ वेर, और यहाँ पे भी इस लेट के बदले मैं लिख देता हूँ वेर, ठीक है। अब अगर मैं एंटर हिट करता हूँ and then again if I will write checks, और इसको मैं curly braces, I mean function को कॉल कर रहा हूँ बेसिकली, बूम गाइस ये देखिए 20 एंड 20, क्योंकि एक बार जो वैल्यू अपडेट हो गया ए का 20, नेक्स्ट टाइम भी वो 20 ही रहता है, क्योंकि उसका स्कोप जो है विद इन अ फंक्शन है। बट लेट में क्या था, विद इन अ ब्लॉक, इसलिए वो 10 आया था, बट दोनों अब 20 है, ठीक है। एंड then उसी तरीके से गाइस अगर आप कांस्टेंट यूज कर रहे हो तो सिंपली है, अब देखिए कॉन्स्ट नेम लिखता हूं मैं, ठीक है, मेरा नाम कभी अब चेंज नहीं होगा ना, समझ रहे हो। सो नाम मैं लिख देता हूं इस तरीके से विनोद, ये देखिए यहाँ पे विनोद लिख रहा हूं मैं, ठीक है, विनोद लिखा एंड एंटर हिट किया, परफेक्ट। अब देखिए, अब अगर मैं नेम पे क्लिक करता हूं, बूम गाइस, देखिए माय नेम इज विनोद, मेरा नाम आ चुका है विनोद, लेकिन अब मैं इस नेम को कभी भी चेंज नहीं कर सकता। अब नेम लिखा यहाँ पे मैंने, ठीक है, अब नेम को मैं एक न्यू वैल्यू असाइन करा देता हूँ, लेट्स से विनोद, विनोद थापा लिख देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से लिखा विनोद थापा और यहाँ पे एंटर हिट किया। ये देखिए guys, assignment to constant variable on caught, ये एरर आया क्यों? क्योंकि कांस्टेंट मतलब एक बार जो उसकी वैल्यू हमने डिफाइन कर दी या वैल्यू असाइन कर दी मीन्स कर दी, अब चाहे आप कुछ भी हो जाए हम चेंज नहीं कर सकते। सो इस जगह पे आपको कांस्टेंट यूज करना है, ठीक है। सो आई होप गाइस आपको लेट वेर एंड कॉन्स्ट का डिफरेंस पूरा क्लियर हो गया होगा और आपको पता चल गया होगा कि ES6 में why we have let and const, क्योंकि वेर देखिए क्या कर सकता है, वैल्यू चेंज कर देता है, ठीक है, जो कि हमें नहीं चाहिए था। Alright, now we will see destructuring, ठीक है। तो ये क्या है बेसिकली डिस्ट्रक्चरिंग, आप कुछ भी बोल सकते हो उसको। तो देखिए गाइस, तो डिस्ट्रक्चरिंग देखने के लिए देखिएगा इसमें सिंपली हमें वो बेसिकली ऑब्जेक्ट के अंदर आता है, ठीक है। तो देखिए उसमें क्या है कि हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं एंड मैं नहीं चाहता कि वो ऑब्जेक्ट का नाम कोई भी चेंज करे, so I will use const. अब हम वेरिएबल सेरिएबल छोड़ देंगे, या तो लेट या तो कॉन्स्ट यूज करेंगे खाली, ठीक है। तो गाइस मैं एक बायोडेटा नाम का बना लेता हूँ, आई थिंक ऑलरेडी ये प्रेजेंट है, तो बायोडेटास लिख देता हूँ मैं, ठीक है। तो बेसिकली मैं एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, यहाँ पे देखिएगा इसमें क्या करता हूँ, की वैल्यू की वैल्यू आपको मालूम है, तो सिंपली मैं नेम लिख देता हूँ, और हाँ याद रखो इस तरीके से आपको लिखना है, नेम लिख दीजिए विनोद, परफेक्ट, ठीक है। एंड then एक कॉमा, आप एज लिख दीजिए, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 25, अभी जस्ट हुआ हूँ, ठीक है। एंड देन गाइस आप लिख दीजिए बॉर्न कंट्री, बॉर्न किधर बॉर्न हुआ था, ठीक है। सो इस तरीके से यहाँ पे मैंने लिख दिया गाइस नेपाल में हुआ था। सो इस तरीके से लिख दिया मैंने उसको नेपाल, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, कर्ली ब्रेसेस क्लोज करता हूँ एंड then enter hit करता हूँ। परफेक्ट, हमारा एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो चुका है जिसका नाम है बायोडेटास, ठीक है। ये देखिए बायोडेटास पे अगर मैं क्लिक करता हूँ, so we have a property age 25, born दूसरी प्रॉपर्टी जिसकी वैल्यू है 15, एंड नेम नाम का एक प्रॉपर्टी है जिसकी वैल्यू है विनोद, ठीक है। बस इसका प्रॉब्लम है कि अगर मैं सिंपली अब मैं अगर एज लिखता हूँ ना इस तरीके से, देखिए मतलब मैं अब उसको एक्सेस नहीं कर सकता, मतलब मैं अगर सिर्फ एज लिखूंगा तो कुछ नहीं हो रहा। देखिए guys, uncaught reference age is not defined, समझ रहे हो। तो इसमें हो ये रहा है कि गाइस अगर मुझे इस ऑब्जेक्ट के अंदर ये एज को अगर मुझे एक्सेस करना है, सो मुझे कैसे करना पड़ता, बायोडेटास डॉट एज, इस तरीके से अगर मैं लिखता हूँ तब जाके मुझे 25 मिलता है। लेकिन इन फ्यूचर अगर आपको चाहिए नहीं यार मुझे सिर्फ अगर मैं एज लिखूँ तो मुझे ये 25 मिल जाए, ये आगे मुझे बायोडेटास लिखने की नीड ना पड़े, इसकी जरूरत ना पड़े। तो ऑब्वियसली हम क्या करते थे गाइस आपको मालूम है। सो उसके लिए हमें क्या करना है कि पहले उसको एक वेरिएबल में असाइन करा देते थे, है कि नहीं। सो लेट, ठीक है, लेट नहीं, इसको भी आप कॉन्स्ट रखिए, कॉन्स्ट। तो देखिए कैसे करते थे आप, जैसे अगर आपको चाहिए नाम, so let name equal to हमने जो अभी बनाया था biodatas dot name, enter hit किया, ऑल राइट, because ये नेम ऑलरेडी प्रेजेंट है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे नेम्स कर देता हूँ गाइस। ये, ये जो नाम है ना, यहाँ पे आप कुछ भी नाम लिख सकते हो बिकॉज ये आपका खुद का एक वेरिएबल है, बट ये जो है हमारा ऑब्जेक्ट उसके अंदर जो नेम नाम का प्रॉपर्टी वो सेम होना चाहिए। परफेक्ट हमारा। अब देखिए, अब मैं अगर मैं सिंपली नेम्स लिखता हूँ, सो आई हैव, देखिए मुझे मेरी वैल्यू मिल गई है विनोद। ये नॉर्मल है, अभी तक हमने इसमें देखा नहीं डिस्ट्रक्चरिंग क्या है। तो अब डिस्ट्रक्चरिंग क्या बोलता है कि आप जहां बार बार इस तरीके से, अब देखिए अगर आपको एज का करना होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा गाइस, यहाँ पे एज लिखना पड़ेगा, फिर यहाँ पे एज लिखना पड़ेगा। उसी तरीके से जो मैंने बॉर्न लिखा है आपको यहाँ पे बॉर्न लिखना पड़ेगा, फिर यहाँ पे बॉर्न लिखना पड़ेगा, है कि नहीं। तो वो नहीं चाहिए, मैं क्या चाहता हूँ सिंपली एक लाइन में मेरा काम तमाम हो जाए, ठीक है। तो आपको क्या करोगे गाइस, डिस्ट्रक्चरिंग क्या बोलता है, कर्ली ब्रेसेस के अंदर आप सिंपली वो नाम लिख दीजिए जो आप चाहते हो कि उसको बाद में आप सिंपली उस नेम से एक्सेस कर सको। सो मुझे चाहिए एज एंड देन मुझे चाहिए बॉर्न, ठीक है, सिंपली मतलब बॉर्न कंट्री जो भी। अब यहाँ पे आपको इक्वल टू वो ऑब्जेक्ट का नाम पास कर देना बायोडेटास, दिस इज इट। अगर आप ये लिख रहे हो तो अभी जो मैंने ऊपर ये लिखा है ना इतना, तो उसी तरीके से फॉर ये एज एंड बॉर्न के लिए कर देगा एंड एंटर हिट कर दूंगा, परफेक्ट। अब अगर मैं सिर्फ एज लिखता हूँ और एंटर हिट करता हूँ, ये देखिए boom guys we have a 25। उसी तरीके से अगर अब मैं सिर्फ बॉर्न लिखता हूँ और एंटर हिट करता हूँ I have a Nepal. तो कितना ईजी है। तो ये सेकेंड फीचर था जो ES6 में रिलीज हुआ था, जिसको हम ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग बोलते हैं, ठीक है। सो गाइस जो थर्ड फीचर है जो रिलीज किया गया था वो था टेम्पलेट स्ट्रिंग, ठीक है। तो ये टेम्पलेट स्ट्रिंग क्या होता है वो देखते हैं। सो गाइस अगेन इसको मैं पूरा क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो अब आपको पता चल चुका कि अगर मैं नेम लिखता हूँ तो मेरे पास विनोद है, और अगर मैं एज लिखता हूँ तो मेरे पास एज 25 है, एंड then अगर मैं बॉर्न लिखता हूँ तो मेरे पास वैल्यू है नेपाल, ठीक है। अगर आप सोच रहे हो नेम तो मैंने अभी तक इस वीडियो में लिखा ही नहीं, क्योंकि मैंने तो लिखा था नेम्स। सो गाइस नेम मैंने बहुत पहले ही लिख दिया था इसलिए, ठीक है। अब गाइस अगर मुझे ये नेम, एज और बॉर्न को एक साथ एक्सेस करना हो तो आपको याद है हम कैसे करते थे, है कि नहीं? लेट, ठीक है, लेट में लिख देता हूँ सो वैल्यू करके, हाँ सो लिख देता हूँ सिंपली। आपको याद है हम क्या करते थे, हम डबल कोट्स में लिखते थे माय नेम इज, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना पड़ता था, प्लस लगाते थे, यहाँ पे आपने पास किया नेम, देन अभी आप क्या लिखते थे, माय नेम इज, ये जो भी है, माई एज इज, उस अगेन आपको guys my age is string के लिए देन अगेन डबल कोट्स के अंदर माई एज इज लिखा, ठीक है। उसके बाद अगेन प्लस, फिर लगाया age plus, then I was born in, इस तरीके से आई वाज, ठीक है, आई वाज बॉर्न इन, अब अब कहाँ, नेपाल है कि नहीं, तो उसको क्या करूंगा मैं, वापस मुझे यहाँ पे इस तरीके से बॉर्न लिखना पड़ेगा, और ये मैंने लिख दिया, सेमी कॉलम दे दिया सिंपली इस तरीके से, अनडिफाइंड। अब अगर मैं सो को क्लिक करता हूँ तो बूम गाइस देखिए my name is Vinod, my age is 25, I was born in Nepal, और जो कि ये बहुत गंदा दिख रहा है, ठीक है। मतलब देखिए 25 आई कुछ पता नहीं चल रहा है, इज 251, विनोद माई में पता नहीं चल रहा है। अब ये कर सकते हो भाई सिंपली यहाँ पे एक स्पेस, यहाँ पे स्पेस दोगे तो ये हो जाएगा। लेकिन आप देख रहे हो कितना प्रॉब्लम हो रहा है कि प्लस बहुत बार क्या हो जाए, अगर एक प्लस मिस हो गया या ये डबल टिक नहीं दिया, सिंगल टिक हो गया, ऐसा डबल कोट सिंगल कोट में खेल, खेलना पड़ रहा था। But now guys we have a template string. So template string क्या बोलता है, इंस्टेड ऑफ ऑल दिस झमेला आप एक बैक टिक यूज करो। ये देखिए गाइस ये बैक टिक, अगर आप सोच रहे हो बैक टिक क्या है, ये जो जस्ट मैंने अभी यूज किया है यहाँ पे, ये देखिए, ठीक है। तो ये जो बैक टिक है ये बेसिकली अगर आप लैपटॉप यूज करो या कीबोर्ड कुछ भी, तो एस्केप के ठीक नीचे और टैब कीबोर्ड के ठीक ऊपर वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा कम जूम करता हूँ, ठीक है, इतना टिप, आ, इतना परफेक्ट है, ठीक है। तो देखिए गाइस अब टेम्पलेट स्ट्रिंग जो थर्ड फीचर है उसमें क्या, वैसे मैं लिख देता हूँ वेर नहीं गाइस, ठीक है, सो वैल्यू लिख देता हूँ, सो वैल्यू, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हो। अब देखिए क्या करूंगा मैं, सिंपली बैकटिक लिखूंगा, ठीक है। देखिए दो बैकटिक, अब यहाँ पे मैं सिंपली इस तरीके से लिखूंगा, सो माय नेम इज, अब मुझे क्या करना है, सिंपली डॉलर और ये कर्ली ब्रेसेस का यूज करना है, यहाँ पे लिख देना है नेम, परफेक्ट, ठीक है। अब मुझे कोई प्लस नहीं, कोई डबल कोट्स कुछ नहीं, खाली दो बैकटिक के अंदर माय नेम इज विनोद, एक single quote, perfect. My age is again dollar symbol ठीक है, आप इसके अंदर चाहे तो कोई भी एक्सप्रेशन टू प्लस टू कुछ भी ऐसा लिख सकते हो। फिलहाल for this sake of simplicity मैं आपको जितना ईजी तरीके से हो वो बताने की कोशिश कर रहा हूँ। एंड आई वॉज बॉर्न, ठीक है, इन, ठीक है, इस तरीके से यहाँ अगेन डबल कोट्स यहाँ पे लिख दीजिए बॉर्न इस तरीके से, ठीक है। आपको अब देखिए कुछ नहीं करना है, यहाँ पे एक सेमी कॉलम दे दीजिए एंड एंटर हिट, परफेक्ट। अब अगर मैं शो वैल्यू पे जाता हूँ गाइस, ठीक है, अब रिजल्ट देखिए, बूम गाइस, ये देखिए कितना सिंपल था। My name is Vinod, perfect, space भी है, my age is 25, space perfect, and I was born in Nepal, simple. Sorry यहाँ पे आपको डॉट देना था, सही, कोई नहीं, लेकिन आपको पता चला गाइस टेम्पलेट स्ट्रिंग कितना यूजफुल है। इतना झमेला करने के बदले आप सिंपली ये डबल टिक, ठीक है, सॉरी ये बैक टिक के अंदर आप इस तरीके से डॉलर और कर्ली ब्रेसेस का यूज, आप चाहे तो अगर आपने अगर क्या बोल सकते हैं गाइस एंगुलर यूज किया तो ये विदाउट डॉलर लिख के अगर हम ये लिखते थे तो स्ट्रिंग इंटरपोलेशन बोलते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप सिर्फ इतना याद रखिए कि नाउ बाय टेम्पलेट स्ट्रिंग आप इस तरीके से उसको लिख सकते हो बैक टिक के अंदर, और कोई भी आउटसाइड वेरिएबल को अगर आपको एक्सेस करना है तो इस तरीके से आपको कर्ली ब्रेसेस के अंदर आप उसको लिख सकते हो। सो गाइस ये था हमारा थर्ड फीचर ES6 का। Alright guys, now we will see the fourth feature, ठीक है, जो कि है डिफॉल्ट आर्गुमेंट्स, ठीक है। आप आई होप आपका ये नाम से आप बता चुके हो कि क्या है ये डिफॉल्ट आर्गुमेंट्स। तो देखिए गाइस, इसको अगेन मैं क्लियर कर देता हूँ। डिफॉल्ट आर्गुमेंट्स मतलब क्या गाइस, आप में से बहुतों को तो शायद ये कंफ्यूजन होगा कि पैरामीटर्स एंड आर्गुमेंट्स में डिफरेंस क्या है। तो सिंपली गाइस वो भी वो पैरामीटर वर्सेस आर्गुमेंट भी मैं इसी टॉपिक पे आपका क्लियर कर देता हूँ। देखिए लेट्स से मैं एक फंक्शन क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, उसका नाम मैं दे देता हूँ ऐड। मुझे बेसिकली दो फंक्शन को आई I mean mean, दो वैल्यू को ऐड करना है और कुछ नहीं करना, ठीक है। सो गाइस मैंने क्या लिखा, ऐड लिखा, और यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, सॉरी गाइस हम ऐड नहीं करते, हम क्या करते हैं, एक एज ले लेता हूँ मैं, डिफॉल्ट वैल्यू है ना, डिफॉल्ट आर्गुमेंट्स, तो मैं एक एज नाम का एक फंक्शन बनाता हूँ। तो लेट्स से कि गाइस आप एक ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर रहे हो ऑनलाइन, ठीक है, और आप एक ऐसे वेबसाइट पे अप्लाई कर रहे हो ऑनलाइन जहाँ पे उन्होंने एक बहुत ही सही सिस्टम दे रखा है कि बाय चांस अगर यूजर भूल जाता है एज डालना तो वो बाय डिफॉल्ट 18 वहाँ पे दिख जाए, मतलब फॉर्म पे 18 आ जाए, समझ रहे हो, क्योंकि मिनिमम जो एज है वो 18 चाहिए ही चाहिए। तो इसी तरीके से हम डिफॉल्ट आर्गुमेंट का यूज ले सकते हैं, जहाँ पे अगर बाई चांस कोई भूल जाता है एज के फील्ड में कुछ भी वैल्यू लिखना, तो वो वहाँ पे फॉर्म पे आ जाएगा 18, ताकि उसको वो ड्राइविंग लाइसेंस मिल जाए, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से मैंने एज लिखा, इसके अंदर मैं एक वैल्यू पास कर देता हूँ। देखिए गाइस, ठीक है, मैं सिंपली फिलहाल ठीक है फन दोनों नाम सेम हो जाएगा, सो फन एज लिख देता हूँ, और यहाँ पे मैं एक पैरामीटर पास कर रहा हूँ। तो देखिए गाइस, हम जब भी कोई फंक्शन क्रिएट करते हैं, फंक्शन जब हम डिफाइन कर रहे होते हैं, उसके अंदर जो हम एक पैरा कुछ भी पास करते हैं ना, तो उसको पैरामीटर बोलते हैं, ठीक है।
आर्गुमेंट अब आपको पता चल चुका होगा, जब हम इस फंक्शन को करेंगे कॉल उस समय जो हम वैल्यू पास करते हैं उसको आर्गुमेंट्स बोलते हैं। So this is your parameter और वो होता है आर्गुमेंट, क्योंकि बहुत सारे लोग इस पैरामीटर आर्गुमेंट में कंफ्यूज होके कभी-कभी इसको ही आर्गुमेंट्स बोल देते हो, तो आपको बस पैरामीटर बोलना है इसको, ठीक है। इस तरीके से हमने एक फंक्शन बनाया फन एज, उसके अंदर एज नाम का एक पैरामीटर पास किया, ठीक है। यहाँ पे अब गाइस आपको पता चल चुका होगा, तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे क्या कर देता हूँ, यहाँ पे मैं एक रिटर्न कर देता हूँ एज को, ठीक है। एज मैंने कर दिया रिटर्न और इसको मैंने क्लोज कर दिया, दिस इज इट। अब अगर मैं फन एज नाम का, सॉरी फन एज इसको अगर मैं कॉल करता हूँ, सो वैल्यू इज अनडिफाइंड, क्योंकि हो तो वैल्यू अनडिफाइंड है, इसमें कुछ नहीं हुआ, वैल्यू अनडिफाइंड हो गया, ठीक है। लेकिन वहीं गाइस अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कितना 18, ठीक है, तब जाके मुझे वैल्यू क्या मिल रहा है, मुझे वैल्यू मिल रही है 18। लेकिन मेरे केस में मैंने आपको क्या बताया, लेट्स से मैं भूल गया था यार, वैल्यू डालना भूल गया था एज का, तो मेरा तो अनडिफाइंड आ गया, मेरे फॉर्म में अनडिफाइंड आ जाएगा, 18 नहीं आएगा, मुझे कार्ड नहीं मिलेगा। But with the help of default arguments अब क्या होगा, देखिए जब हम फंक्शन क्रिएट करेंगे ना, तो यहाँ पे मैं एजेस लिख देता हूँ ताकि ये सेम वो कंफ्लिक्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे एज रहने दो, यहाँ पे गाइस हम डिफॉल्ट आर्गुमेंट्स, इट मीन्स कि हम यहाँ पे एक वैल्यू पास कर देंगे 18। Now we have a value age की जो कि है 18, मैंने एक डिफॉल्ट वैल्यू कर दी पास वहां पे 18, ठीक है, इस तरीके से परफेक्ट। अब मैं कुछ नहीं करूंगा, डिट्टो वही है, बस मैंने एक वैल्यू पास कर दी, पैरामीटर जो था उसके अंदर मैंने उस एज की वैल्यू पास कर दी 18 एंड दिस इज इट. अब अगर मैं फन एजेस लिखता हूँ, यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो फन एजेस, और इसको मैं सिर्फ देखिए अब मैं एंटर हिट करता हूँ, बूम गाइस कितना सिंपल था। देखिए पहले जहां पे मैं लिखा तो मुझे मिला undefined, but now with the help of defaults argument अब मैं सिंपली अगर एज इट इज छोड़ देता हूं तो वो डिफॉल्ट जो वैल्यू है उसको लेके हमें आंसर दे देगा 18। आप चाहे तो इसको यहाँ पे गाइस अगर आप 20 लिखोगे तो आपको 20 मिल जाएगा, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जो भूल जाएगा अपना फॉर्म में फिल करना, उसके बदले वो 18 आएगा, जो कि उसको हेल्प करेगा ड्राइविंग लाइसेंस को एक्सेस करने में, उसको प्राप्त करने में, ठीक है। सो गाइस ये था हमारा fourth property and now we will move to our fifth property. तो देखिए हमारा जो फिफ्थ प्रॉपर्टी वो है ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज। अब ये ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज क्या होता है देखिए गाइस, तो देखिए गाइस ये ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज क्या होता है कि लेट से आपने ऑलरेडी ऊपर कोई value assign I mean declare करके रखा है, ठीक है, और जब आप एक ऑब्जेक्ट बना रहे हो तो आप चाहते हो कि गाइस मुझे वो डिफॉल्ट वैल्यू चाहिए जो ऑलरेडी मैंने डिफाइन करके रखा हुआ है, तो उस समय ये यूज आता है। तो कैसे यूज करना है उसका ये देखिए गाइस, ठीक है। अभी आपको जब मैं प्रैक्टिकल करूंगा तो आपको ज्यादा इसमें बेहतर समझेगा। कॉन्स्ट लिख लेता हूं मैं, डिफॉल्ट, ठीक है, डिफॉल्ट वैल्यू लिख देता हूं मैं, वैल्यू, ठीक है। अब बेसिकली ये जो डिफॉल्ट वैल्यू मैं एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूं यहाँ पे, ठीक है, ऑलराइट। ये ऑब्जेक्ट बनाने से पहले एक चीज मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने आपको बताया कि नेम हमारे पास ऑलरेडी है, ठीक है, एज हमारे पास ऑलरेडी है, and then we have a born करके हमारे पास ऑलरेडी। तो आपने देखा तीनों के तीनों हमारे पास ये वैल्यू पड़ी हुई है, इन तीनों को मैं कहीं पे भी यूज कर सकता हूँ। तो उसको मैं अब यहाँ पे यूज करता हूँ। देखिए कॉन्स्ट ठीक है, डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट इस तरीके से लिखा, वैल लिख देता हूँ इक्वल टू, ठीक है। तो बेसिकली एक ऑब्जेक्ट है, इसको कर्ली ब्रेसेस चाहिए, परफेक्ट। अब देखिए आपको याद है मैंने अब भी थोड़ी देर पहले ऑब्जेक्ट बनाया था, ये उसकी प्रॉपर्टी, ये उसकी वैल्यू। अब याद है मैंने दिखाया जस्ट अभी कि मैंने ऑलरेडी नेम मेरे पास है, तो इस तरीके से देखिएगा इस मैंने नेम नाम की एक प्रॉपर्टी बना रखी ऊपर, ठीक है। तो मैं अब आपको for the sake of simplicity name colon name, तो ये वाला जो नेम है, ठीक है, ये तो प्रॉपर्टी है, आप इसको कुछ भी लिख सकते हो, लेकिन ये जो नेम है गाइस, मैंने अब भी जस्ट आपको दिखाया था कि नेम लिखते ही आपको मिल जाता था विनोद, तो ये वो वाला नेम है जो कि मैंने ऑलरेडी वेरिएबल है जिसको मैंने ऑलरेडी डिक्लेयर करके रखा हुआ है, ठीक है। सो इसको यहाँ से हटा देता हूँ। तो ये आपका प्रॉपर्टी कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे वही वेरिएबल लिखना है जो ऑलरेडी आपने डिफाइन किया है। अगेन एज कॉलन एज लिख देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। एज मेरा 25 दिखाएगा, बॉर्न जहाँ हुआ था वो मैं इस तरीके से लिख देता हूँ बॉर्न, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी और ये हम बाय डिफॉल्ट वैल्यू ले रहे हैं, ये और ये, ठीक है। इस तरीके से देखिएगा इस ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी यही है, अनडिफाइंड आया। अब वहीं अगर मैं डिफॉल्ट वैल्यू लिख के अगर एंटर हिट करता हूं तो देखिए age 25, born Nepal, name equal to Vinod, जबकि यहाँ पे मैंने कहीं पे भी नेम में विनोद नहीं लिखा, एज 25 नहीं लिखा, तब भी मुझे ये एक्सेस हुआ। अब एक और तरीका देखिएगा इस, अब इसको और शॉर्ट तरीके से करने का एक और तरीका देखिए क्या होता है, ठीक है, जो कि ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज ने हमें दिया है। जैसे यहाँ पे मैं लिखता हूँ शॉर्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। तो बेसिकली यहाँ पे ये हो रहा है कि जो जब आप इस ऑब्जेक्ट को आप जब बना रहे थे तो आपने नोटिस किया कि जो प्रॉपर्टी का नाम है और जो उसकी वैल्यू है बोथ आर सेम, ठीक है। ऑब्जेक्ट का सॉरी प्रॉपर्टी का नाम भी और उसकी वैल्यू दोनों के दोनों सेम है। देखिए born born age age name name. तो जब भी आपके पास कभी कुछ ऐसा हो, ठीक है, तो इंस्टेड ऑफ नेम नेम लिखने के बदले आप सिर्फ नेम लिख दीजिए, एज एज लिखने के बदले सिंपली एज लिख दीजिए, एंड then born born लिखने के बदले सिर्फ आप बॉर्न लिख दीजिए। देखिए जहां पहले आप इतना कुछ करे थे, आप सिंपली इतना लिख के अगर आप एंटर हिट करोगे तो बूम गाइस। देखिए अब अगर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ sort OBJ and enter hit करता हूँ, दिस इज इट. देखिए जहाँ ये जो मैं करके मिल रहा है मुझे, वही से मैं अब नेम एज और बॉर्न लिख दूंगा और मुझे मेरी वैल्यू मिल चुकी है, age 25, born Nepal and name is Vinod. So ये होता है गाइस ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी, जिसमें हम और एडवांस जाके कैसे इसका यूज कर सकते थे वो देखा, ठीक है। And then guys now we will see our last one, ठीक है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप देख सकते हो जो हमारा लास्ट वन है वो है arrow function. And I think आप में से बहुत सारे लोग शायद ये एरो फंक्शन के बारे में ऑलरेडी फेमिलियर हुए हो चुके हो, क्योंकि मैंने ऑलरेडी शायद छः या सात महीने पहले टाइप स्क्रिप्ट में एरो फंक्शन के ऊपर बनाया था, ठीक है। सो गाइस देखिए ये एरो फंक्शन क्या होता है, तो अगेन इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए जो एरो फंक्शन को आप फैट एरो फंक्शन भी कहते हैं मोस्टली, ठीक है। अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जब फैट एरो को गाइस वो लोग उनको लैम्डा बोलते थे, लैम्डा, बट here we हम उसको सिंपली फैट एरो ही बोलेंगे, ठीक है। तो देखिए मैं पहले एक नॉर्मल फंक्शन बना लेता हूँ, फंक्शन ऐड करके, ठीक है। इसके अंदर मैं दो वैल्यू पास कर देता हूँ, ए कॉमा बी, I think add already है, एड सम लिख देता हूँ मैं, ठीक है। इस तरीके से गाइस अब मैं लिख रहा हूँ। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ गाइस, देखिए return A plus B, this is it, इतना लिखा और मैं एंटर हिट कर देता हूँ, ठीक है। अब जब भी मैं अगर एड सम पे इस तरीके से जाऊंगा तो मुझे नॉट अ नंबर दिखाई दे रहा है, ठीक है, क्योंकि मैंने उसके अंदर दो पैरामीटर पास किया है, ठीक है। अब मुझे उस पर आर्गूमेंट पास करना है, सो फाइव कॉमा फाइव। अब मैं अगर एंटर हिट करूंगा टेन, तो गाइस ये फैट एरो नहीं था, ये नॉर्मल JavaScript में हम इस तरीके से फंक्शन लिखते हैं। अब इसी को ही अगर मुझे फैट एरो में यूज़ करना है तो क्या, देखिए मैं पहले एक लेट अब गाइस ये देखिए ऐड आप यहाँ पे लिख दीजिए एड सम इस तरीके से, ठीक है। अब हाँ एड सम आप यहाँ पे लिखिए, आप कह सकते हो कि ये जो एड सम है वो ये है, समझ रहे हो, लेकिन ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है यहाँ पे, आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि हमारे लिए अब फंक्शन का नाम इतना मैटर नहीं करेगा, क्योंकि ठीक उसी को हम यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं इस नाम से, ठीक है। सो तो मैं जानबूझ के ये और ये नाम डिफरेंट रख रहा हूँ, क्योंकि बहुत तो अगर हम बहुत वीडियो देखते हैं वहाँ पे ये नाम और ये नाम सेम रख देते हैं, तो उससे होता ही है कि गाइस हमें ये लगता है कि फंक्शन का जो नाम हमने यहाँ पे पहले देते थे वो नाम यहाँ पे देना, ऐसा कुछ नहीं, आप यहाँ पे कुछ भी नाम दे सकते हो, कुछ भी नाम दे सकते हो, ठीक है। तो देखिए इसलिए मैं जानबूझ के अलग दे रहा हूँ। सो सम यहाँ पे एम था, एम के बाद कुछ नहीं, लेकिन मैंने एस दे दिया, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी मुझे यही वैल्यू मिलने वाला, वो कैसे, देखिए मैंने ये जो लेट ही बेसिकली फंक्शन को डिक्लेयर कर रहा हूँ मैं एट सम्स नाम से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जब आप कोई भी एक नाम दे दोगे उसके बाद आपको इक्वल टू देना है बेसिकली, ठीक है। आपको देना है क्या, इक्वल टू। तो आप कह सकते हो कि आप एक वेरिएबल डिक्लेयर करो, इस तरीके से अगर हम देखेंगे तो एक वेरिएबल डिक्लेयर करना हुआ, जहां पे पहले मैं क्या कर देता at sum is equal to five, एक वैल्यू दे दी एट सम को फाइव, बट अब हमें फंक्शन को डिक्लेयर कर रहे हैं ना, सो हम क्या करेंगे, ये ना लिख के हमें सिर्फ पैरामीटर लिखना है। So we will write A comma B इस तरीके से, ठीक है। अब हम फंक्शन को डिक्लेयर कर रहे हैं by using a arrow function. तो आपने देखा कि ये जो लाइन था, इस लाइन में अभी तक हमने एड सम देख लिया, एड सम का अल्टरनेटिव एड सम्स आ गया, ठीक है। पैरामीटर जो था वो हमने यहाँ पे लिख दिया, एक न्यू देखा तो वो कि हमने एक इक्वल टू लगाया और एक लेट कीवर्ड का हमने यूज किया। अब ये लेकिन आप सोच रहे हो इसे फंक्शन कहाँ गया, जो मेन फंक्शन कीवर्ड होता था हमारे JavaScript में वो किधर गया, सो कहीं नहीं गया गाइस, वो यही है। तो बेसिकली जो ये फैट एरो है वो रिप्रेजेंट करता है फंक्शन को, ठीक है। अब फैट एरो नाम इसलिए दिया क्योंकि देखिए ये फैट एरो है डबल इक्वल टू है, अगर आप सिंगल यूज करते तो ये हो जाता था थिन एरो क्योंकि एक लाइन है, बट वहीं अगर equal to it means fat arrow, मोटा एरो, ठीक है। तो यही देखिएगा, यही आपको समझना है, बाकी सब ईजी। बाकी तो इसको अगर मैं कॉपी करना और यहाँ पे चिपका देना, दिस इज इट. और सॉरी इसको मुझे कॉपी ये कॉपी कॉपी और यहाँ पे आपको इसको पेस्ट कर देना है। बस इतना ही है गाइस, आपको ये समझना है कि इस जो इतना पर्टिकुलर पोर्शन है उसको कैसे लिखना है। सो हमने क्या किया गाइस, एड सम जो एक पहले फंक्शन था उसको हमने एड सम्स नाम दे दिया, जिसको हमने लेट में डिफाइन कर दिया। उसके बाद इक्वल टू, ठीक है, अब ये जो एड सम्स है वो हम एज अ फंक्शन मान रहे हैं उसको, तो एज अ फंक्शन डिक्लेयर करने के लिए इक्वल टू पैरामीटर जो था एज इट इज दिया। उसके बाद ये एक फंक्शन है ये दिखाने के लिए फैट एरो का यूज़ किया और एंटर हिट कर दिया, परफेक्ट। अब अगर मैं एड सम्स यूज़ करता हूँ और ये इस तरीके से लिखता हूँ तो अगेन जो हमें ऊपर था एड सम लिखने पे, यहाँ पे भी एड सम्स लिखने पे वही है, लेकिन अब अगर इसके अंदर मैं वैल्यू पास कर देता हूँ, क्या पास किया था फाइव कॉमा फाइव ना, फाइव कॉमा फाइव एंड इसको एंटर करता हूँ, बूम गाइस, ये देखिए टेन, इसमें और इसमें कोई डिफरेंस नहीं। तो ये बेसिकली जो ये फंक्शन मैंने लिखा है वही फंक्शन यही है, और मैंने आपको जब बेबल दिखाया था यहाँ पे भी सेम वही यूज हुआ है, देखिए, देखा आपने। सो गाइस इतना ही था आज इस वीडियो में, ठीक है। उसके बाद सिंबल्स भी आए थे, अगर आपको याद होगा तो इन्होंने एक सिंबल भी इंक्लूड किया। तो गाइस ये सिंबल इतना ज़्यादा यूज़ होता नहीं है, बेसिकली आप इससे एक अपना खुद का एक न्यू सिंबल क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। तो हमें इस पर ज़्यादा फोकस करना नहीं, तो जो मेन था गाइस वो मैंने आज आपको इस वीडियो में पूरा बताया। तो ES6 इतना ही है, ठीक है। तो गाइस एक मैं आपको क्विक रिकैप दे देता हूँ, जहाँ पे आज हमने देखा कि JavaScript इन क्रिएट किया गया था इन 1996, ठीक है। उसके बाद उसको एक स्टैंडर्ड वे, ताकि एक हम स्टैंडर्ड नाम दे सके, इसलिए उन्होंने उसको एक्मा इंटरनेशनल में सबमिट किया, जहाँ से वो ECMAScript बना। एंड देन 2015 में ये डिसाइड किया गया कि नाउ एनुअली हम एक नया अपडेट, एक नया रिलीज निकालेंगे, इसलिए वो ECMAScript 2015, 2016 बना, ठीक है। हमने टाइमलाइन में देखा कि क्या होता है ये 2015 को हम ES6 भी बोल सकते हैं, ECMAScript 2015 भी बोलते हैं। उसी तरीके से 2016 का 2017, 2018, अभी तो 2019 चल रहा है, ठीक है। एंड देन हमने देखा कि जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और 80% इतना ही था पूरा, जो कि ES6 में रिलीज, रिलीज हुआ था, बाकी सब तो वही पुराने हैं। एंड देन गाइस अभी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ES7 और ES8 दिखाऊंगा, जहाँ पे हार्डली सिर्फ दो ही चीज़ हुआ है। यहाँ पे हमने इतना कुछ देखा, वहाँ पे सिर्फ छोटे-छोटे दो अपडेट्स आए थे, उसको मैं एक हार्डली वो 10 मिनट में अगले वीडियो में मैं कवर कर दूंगा। सो आई होप गाइस आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगेन गाइस आपने अगर अभी तक मेरे वेबसाइट Thapa Technical पे विजिट नहीं किया तो एक बार जरूर सोर्स कोड पे जाइए, वहाँ पे सारे सोर्स कोड आपको मेरे वीडियो के फ्री में अवेलेबल मैंने किया तो वो मिल जाएगा, ठीक है। सो गाइस अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा तो प्लीज़ इसको अपने सारे दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि उनको भी हेल्प हो जाए। और वीडियो थोड़ा सा ही पसंद आए तो गाइस लाइक जरूर करना, नीचे कमेंट जरूर कीजिए, और मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जब आप इसको करोगे सब्सक्राइब तो राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन दिखाई देगा, उसको हिट कीजिए, उसको क्लिक कीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको आ जाए, आपको खुद से मैनुअली सर्च ना करना पड़े। और अगर आपको कुछ भी डाउट हो इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.